नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का KarmVeer IAS में, जहां पर मैं मधु पूरी Indian_Polity को M.C.Q वाइज कवर करा रही हूं। आज का लेक्चर नंबर 21 है और ये बेस्ड है फंडामेंटल राइट्स पे। तो आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, अगर Indian_Polity आपके सिलेबस में है तो ये पूरी की पूरी प्लेलिस्ट आप सभी के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। तो मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप एग्ज़ाम देने से पहले इस पूरी की पूरी प्लेलिस्ट को कम से कम 3 से 4 बार देखकर जरूर जाएं, जिससे कि जब आप आप एग्जामिनेशन हॉल में पॉलिटी के क्वेश्चन सॉल्व करें तो आप इजीली उसको अटेम्प्ट कर पाएँ। इसी उम्मीद के साथ चलते हैं अपने पहले क्वेश्चन की तरफ। Question number first, as a part of the right to freedom, which one of the following does not form part of freedom to assemble peacefully and without arms? स्वतंत्रता के अधिकार के एक भाग के रूप में निम्नलिखित में से कौन सा शांतिपूर्ण और हथियारों के बिना इकट्ठा होने की स्वतंत्रता का हिस्सा नहीं है? आपके ऑप्शंस हैं ए घेराव officials not performing their duties, घेराव अधिकारी अपने कर्तव्यों का पालन नहीं कर रहे हैं। बी पीसफुल असेंबली, शांतिपूर्ण सभा। C people who assemble should not bear arm, जो लोग इकट्ठे होते हैं उन्हें अधिक हथियार नहीं रखना चाहिए। D state can make a law imposing reasonable restrictions on the exercise of this right, राज्य इस अधिकार के प्रयोग पर उचित प्रतिबंध लगाने वाला कानून बना सकता है। तो पहले क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा बताइए आप लोग, पहले क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए घेराव officials not performing their duties. और ये किसमें प्रोवाइड है? आर्टिकल 19(1 सब क्लॉज बी के अंदर ये प्रोवाइड किया गया है freedom to assemble peacefully and without arms. And under article 19(13 में क्या इंपोज होता है? रीजनेबल रिस्ट्रिक्शंस। ठीक है, तो ये आप याद रखिएगा कि आर्टिकल 19(1 क्लॉज बी के अंतर्गत हमें क्या मिला है? Freedom to assemble peaceful and without arm. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 2, by which of the following grounds a citizen's freedom of expression may not be subjected to restriction? निम्नलिखित में से किस आधार पर किसी नागरिक की अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर प्रतिबंध नहीं लगाया जा सकता है? आपके ऑप्शंस हैं ए सोवरेनिटी ऑफ इंडिया, भारत की संप्रभुता, बी पब्लिक ऑर्डर, सार्वजनिक व्यवस्था, सी कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट, न्यायालय की अवमानना, डी अनबिकमिंग क्रिटिसिज्म, अशोभनीय आलोचना, और E all of the above, उपरोक्त में से सभी।
तो दूसरे क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर होगा ऑप्शन डी, अनबिकमिंग क्रिटिसिज्म या अशोभनीय आलोचना। ठीक है, और क्या होता है जो फ्रीडम ऑफ स्पीच और एक्सप्रेशन है वो कौन से ग्राउंड पर रिस्ट्रिक्ट किया जा सकता है? Sovereignty and integrity of India, security of state, friendly relation with the foreign state, public order, decency और मॉरलिटी और कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट, डिफेमेशन और incitement to an offence as enumerated in the article 19 clause 2 में। तो किस किस क्लॉज पे हमें इसका रिस्ट्रिक्शन लगाया जा सकता है, एक बार फिर से मैं बता दे रही हूँ आप लोगों को कौन से ग्राउंड पे लगता है। Sovereignty and integrity of India, दूसरा सिक्योरिटी ऑफ स्टेट, तीसरा freedom friendly relation with the foreign state, चौथा पब्लिक ऑर्डर, उसके बाद डिसेंसी और morality of contempt of court, defamation और incitement to an offence as, ये कहाँ पे इन्यूमरेटेड है? आर्टिकल 19 क्लॉज 2 में है। ठीक है, तो इस तरीके से इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option D. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 3, which article of the constitution of India republic relates to the protection of life and personal liberty? भारतीय गणराज्य के संविधान का कौन सा अनुच्छेद जीवन और व्यक्तिगत स्वतंत्रता के संरक्षण से संबंधित है? आपके ऑप्शन है A article 19, B article 21, C article 20, D article 22। तो तीसरे क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी आर्टिकल 21। अच्छा, अब आर्टिकल 21 क्या कहता है? ये इससे रिलेटेड है कि protection of life and personal liberty. ठीक है, आर्टिकल 21 किससे रिलेटेड है? Protection of life and personal liberty. और आर्टिकल 19 गारंटीड क्या करता है? Freedom of speech and expression. ठीक है, आर्टिकल 22 क्या प्रोवाइड करता है? अरेस्ट एंड डिटेंशन। ठीक है, protection against arrest and detention, ये आर्टिकल 22 में है। और आर्टिकल ट्वेंटी, ट्वेंटी किससे रिलेटेड है? Protection in respect of conviction for offence. ठीक है, ये याद रखिएगा इन सारे आर्टिकल्स के बारे में, आर्टिकल 19, आर्टिकल 21, आर्टिकल 20 और आर्टिकल 22 किससे रिलेटेड है, ये सब भी आप लोगों को याद होना चाहिए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 4, which of the following is not correctly match? निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? Article 22 clause 1, right to be defended by a legal practitioner of her on his choice. अनुच्छेद 21 ए, अपनी पसंद के कानूनी व्यवसाय द्वारा बचाव का अधिकार।
Article 22 clause 4, no law providing for preventive detention shall authorize the detention for a period longer than 3 month. अनुच्छेद 22 क्लॉज 4, निवारक ही-, हिरासत का प्रावधान करने वाला कोई भी कानून 3 महीने से अधिक की अवधि के लिए हिरासत को अधिकृत नहीं करेगा। Article 22 clause 2, Parliament may by law prescribe the circumstances under which a person may be detained for a period longer than 3 months. Article अनुच्छेद 22 क्लॉज 2, संसद कानून द्वारा उन परिस्थितियों को निर्धारित कर सकती है जिनके तहत किसी व्यक्ति को 3 महीने से अधिक की अवधि के लिए हिरासत में रखा जा सकता है। या option D, article 22 clause 1, no person who is arrested shall be in custody without being informed as soon as may be the ground for such arrest. अनुच्छेद 22 क्लॉज ए, गिरफ्तार किया गया कोई भी व्यक्ति ऐसी गिरफ्तारी के कारण बताए बिना जितनी जल्दी हो सके हिरासत में ही रख-, नहीं रखा जाएगा। तो इसमें से आपको बताना है कि कौन सा सुमेलित नहीं है। तो जो पहला है आर्टिकल 22 clause 1, right to be defended by a legal practitioner of her और हिज चॉइस, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, ठीक है। जो आर्टिकल 22 क्लॉज 4 है, no clause providing for preventing detention shall authorize the detention for a period longer than 3 month, ये भी बिल्कुल सही है। और जो आर्टिकल 22 क्लॉज 1 है, no person who is arrested shall be in custody without being informed as soon as may be of the ground for such arrest, ये भी बिल्कुल सही है। तो इसमें जो ऑप्शन सी है ये बिल्कुल सही है, ठीक है। अब जो आर्टिकल 22 क्लॉज 2 है, ठीक है, ये कहता क्या है, every person who is arrested and detained in custody shall be produced before the nearest ma-, magistrate within a period of 24 hour of such arrest, excluding the time necessary for the journey from the place of arrest to the court of magistrate. ठीक है, ये याद रखिएगा, कभी-कभार क्वेश्चंस में इनके सब क्लॉज के बारे में भी पूछा जाता है, इसलिए ये क्वेश्चंस यहाँ पर दिया गया है। तो आप जब भी Indian_Polity को पढ़िएगा तो बहुत ही थॉरोली पढ़ने की कोशिश कीजिएगा। स्टार्टिंग के जो आपके आर्टिकल्स हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं, घुमा फिरा के बहुत सारे क्वेश्चन अलग-अलग तरीके से फॉर्म किए जाते हैं एग्जामिनेशन टाइम में, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 5, in the context of polity which one of the following would you accept as the most appropriate definition of liberty? राज्य व्यवस्था के संदर्भ में आप निम्नलिखित में से किसे स्वतंत्रता की सबसे उपयुक्त परिभाषा के रूप में स्वीकार करेंगे? आपके ऑप्शन हैं A, protection against the tyranny of political ruler, राजनीतिक शासकों के अत्याचार के खिलाफ सुरक्षा, बी अब्सेंस ऑफ रिस्ट्रेंट, संयम का अभाव, C opportunity to do whatever one likes, जो पसंद हो उसे करने का अवसर, D opportunity to develop oneself fully, स्वयं को पूर्ण रूप से विकसित करने का अवसर। तो पांचवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option D opportunity to develop oneself fully. ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 6, which article of the Indian constitution protect persons right to travel abroad? भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद व्यक्ति के विदेश यात्रा के अधिकार की रक्षा करता है? आपके ऑप्शन हैं ए आर्टिकल 14, बी आर्टिकल 19, सी आर्टिकल 21 या D none of the above. तो छठे क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी आर्टिकल 21। और ये किस तरीके से प्रूफ हुआ था? तो जो केस था मेनका गांधी का वर्सेस यूनियन ऑफ इंडिया 1978 में, तो सुप्रीम कोर्ट ने क्या हेल्ड किया था कि right to travel abroad is a fundamental right and is secured by article 21। ये या, आप लोग याद रखिएगा कि जो आर्टिकल 21 है उसी के अंतर्गत इसको कवर किया गया है कि right to travel abroad is a fundamental right and is secured by article 21। और ये किस केस में साबित हुआ था? ये केस हुआ था Maneka Gandhi versus union of India 1978। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 7, which one of the following rights is available under article 19 clause 1 clause D read with article 21? निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार अनुच्छेद 21 के साथ पठित अनुच्छेद 19 क्लॉज 1 क्लॉज डी के तहत उपलब्ध है? आपके ऑप्शन हैं A right to travel abroad, B right to shelter, C right to privacy या डी राइट टू इंफॉर्मेशन। तो सातवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option C right to privacy. ठीक है, अब ये राइट टू प्राइवेसी केस किसमें कहा गया था? Govind versus state of MP and NR 1975 का केस था। ठीक है, और Malakh Singh and versus state of Punjab और हरियाणा इन 1980 में राइट टू प्राइवेसी को स्थान मिला था। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 8, which one of the following does not fall within the purview of article 21 of the constitution? निम्नलिखित में से कौन सा संविधान के अनुच्छेद 21 के दायरे में नहीं आता है? आपके ऑप्शन हैं A medical aid to injure by a doctor, किसी डॉक्टर द्वारा चोट लगने पर चिकित्सा सहायता।
B sexual harassment of women at work place, कार्यस्थल पर महिलाओं का यौन उत्पीड़न। C pollution of the quality of water, पानी की गुणवत्ता का प्रदूषण। या डी कैपिटल पनिशमेंट, मृत्युदंड। तो आठवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी कैपिटल पनिशमेंट या मृत्युदंड। ये आर्टिकल 21 के दायरे में नहीं आता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 9, which of the following are envisaged by the right against exploitation in the Constitution of India? पहला, prohibition of traffic in human being and forced labour. दूसरा, एबोलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी। तीसरा, protection of the interest of minorities. चौथा, prohibition of employment of children in factories and mines. Select the correct answer using the code given below. Bharat के संविधान में शोषण के विरुद्ध अधिकार में निम्नलिखित में से किसकी परिकल्पना की गई है? पहला, मानव तस्करी और जबरन श्रम पर रोक। दूसरा, अस्पृश्यता का उन्मूलन। तीसरा, अल्पसंख्यकों के हितों की सुरक्षा। चौथा, कारखानों और खदानों में बच्चों के रोजगार पर रोक। नीचे दिए गए कोड का उपयोग करके सही उत्तर चुनें। तो इसमें कौन-कौन सा एनविसाज्ड है बाय राइट अगेंस्ट एक्सप्लोइटेशन? तो नवे क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? देखिए, जो पहला स्टेटमेंट है ये बिल्कुल सही है कि prohibition of trafficking in human being and forced labour, ये सही है। और जो चौथा स्टेटमेंट है prohibition of employment of children in factories and mines, ये बिल्कुल सही है। तो इस तरीके से जो पहला स्टेटमेंट है और चौथा स्टेटमेंट है ये आता है राइट अगेंस्ट एक्सप्लोइटेशन में, ठीक है। तो ऑप्शन सी देखिए, इसमें पहला और चौथा दिया गया है। तो नवे क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option C first and fourth, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 10, the provision of right to freedom of religion include, पहला freedom of propagation of religion, दूसरा right to wear and carry kirpan by Sikh, तीसरा states right to make law for social reform, चौथा right to conversion of religion of people by religious bodies. Choose the correct answer from code given below. धर्म की स्वतंत्रता के अधिकार के प्रावधान में शामिल है। पहला, धर्म के प्रचार प्रसार की स्वतंत्रता। दूसरा, सिखों द्वारा कृपाण पहनने और ले जाने का अधिकार। तीसरा, सामाजिक सुधारों के लिए कानून बनाने का राज्य का अधिकार। चौथा, धार्मिक संस्थाओं द्वारा लोगों के धर्म परिवर्तन का अधिकार। नीचे दिए गए कोड में से सही उत्तर का आपको चुनाव करना है। तो दसवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? जो पहला स्टेटमेंट है कि freedom of propagation of religion, ये बिल्कुल सही है, ठीक है। जो दूसरा स्टेटमेंट है right to wear and carry kirpan by Sikh, ये भी सही है।
और देखिए जो तीसरा स्टेटमेंट है, states right to make law for social reform, ये भी बिल्कुल सही है। तो इस तरीके से पहला, दूसरा और तीसरा स्टेटमेंट इसके अंतर्गत आता है। तो ऑप्शन ए देखिए उसमें दिया गया है पहला, दूसरा और तीसरा, तो A is the right answer, ठीक है। और ये कौन से आर्टिकल के अंतर्गत आता है? Right to freedom of religion, ये आर्टिकल 25 के अंतर्गत आता है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 11, according to article 25 of the constitution, right to freedom of religion is not subject to. संविधान के अनुच्छेद 25 के अनुसार धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार किसके अधीन नहीं है? आपके ऑप्शन हैं A public order, B health, C morality या डी हिंदुइज्म। तो ग्यारहवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी ह्यूमनिज्म, मानवतावाद, ठीक है। इसके अंतर्गत धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार नहीं है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 12, what are the restrictions in the freedom to manage religious affair in the article 26 of the constitution? First, public order, second, national security, third, education, fourth, morality, fifth, health और सिक्स्थ, सेकुलरिज्म। संविधान के अनुच्छेद 26 में धार्मिक मामलों के प्रबंधन की स्वतंत्रता पर क्या प्रतिबंध है? पहला, सार्वजनिक व्यवस्था, दूसरा, राष्ट्रीय सुरक्षा, तीसरा, शिक्षा, चौथा, नैतिकता, पांचवा, स्वास्थ्य और छठा, धर्मनिरपेक्षता। तो बारहवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? देखिए बारहवें क्वेश्चन में क्या-क्या कवर होता है। एक तो पहला हो गया कि पब्लिक ऑर्डर इसके अंतर्गत आता है, फिर जो हमारा मोरालिटी है वो इसके अंतर्गत आएगा और हेल्थ इसके अंदर आएगा, ठीक है। तो इस तरीके से पहला, चौथा और पांचवा जो है इस आर्टिकल 26 के अंतर्गत कवर किया जाएगा, ठीक है। तो ट्वेल्थ का आंसर क्या हो जाएगा बताइए आप लोग। ट्वेल्थ का आंसर होगा फर्स्ट, फोर्थ एंड फिफ्थ। और फर्स्ट, फोर्थ एंड फिफ्थ किसमें है? ऑप्शन डी में है, ठीक है। तो इस तरीके से आ, इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option D. अच्छा, आर्टिकल 26 के बारे में थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं कि जो आर्टिकल 26 था वो रिलीजियस फ्रीडम के लिए था, ठीक है, रिलीजियस फ्रीडम के लिए, रिलीजियस अफेयर के लिए था। और उसमें क्या-क्या चीज़ें आती हैं? तो establish and maintain institution for religious and charitable purpose. दूसरा क्या आता है? Manage its own affair in matter of religion. तीसरा आता है own and acquire movable and immovable property. और चौथा administer such property in accordance with law, ठीक है। और जो आर्टिकल 26 है वो ऑल्सो सब्जेक्ट है public order, morality and health, ठीक है। बट ये, बट ये जो सब्जेक्ट वो नहीं इसके अंतर्गत आता है, रिलेटेड नहीं है ये फंडामेंटल, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
Question number 13, under which article of Indian Constitution wearing of kirpan by Sikh is deemed as a right to freedom of religion? भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत सिख द्वारा कृपाण पहनना धर्म की स्वतंत्रता का अधिकार माना जाता है? आपके ऑप्शन से A article 24, B article 25, C article 26, D article 27। तो तेरहवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी आर्टिकल 25। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 14, article 25 of the Indian constitution refer to. भारतीय संविधान का अनुच्छेद 25 किससे संबंधित है? आपके ऑप्शन से A right to equality, B right to property, C freedom of religion या डी प्रोटेक्शन ऑफ माइनॉरिटी। तो चौदहवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? Option C freedom of religion. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 15, which one of the following is not correctly match? निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? Article 23 prohibition of trafficking in human and forced labour, article 24 prohibition of employment of children in factories, article 26 freedom to manage religious affair, article 29 freedom of establishment and administration of educational institution by minorities. तो पंद्रहवें का क्वेश्चन क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी। ठीक है, आर्टिकल 29 जो है वो सही मैच नहीं करता। ठीक है, freedom to establish and administered educational institution by the minorities वो किस आर्टिकल के अंतर्गत है? आर्टिकल 13 के। ठीक है, थर्टी, थ्री जीरो थर्टी। और आर्टिकल 29 किससे रिलेटेड है? तो protection of interest of minorities rest of the, ठीक है, आर्टिकल 29 किससे रिलेटेड है? Protection of interest of minorities. तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 16, which one of the following pair is not correctly match? निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही सुमेलित नहीं है? आपके ऑप्शन है A prohibition of traffic in human being and forced labour article 23, protection of interest of minorities article 29, right to constitutional remedies article 32, right of minority to establish and administrate educational institution article 31। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सोलहवें का आंसर क्या होगा बताइए आप लोग? सोलहवें का आंसर क्या हो जाएगा? इसमें कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो ऑप्शन डी जो है वो सही सुमेलित नहीं है, बाकी ऊपर के तीनों के तीनों बिल्कुल सही है कि prohibition of traffic in human beings and force labour वो आर्टिकल 23 में कवर है, protection of interest of minorities ये आर्टिकल 29 में कवर है, और राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज वो आर्टिकल 32 में कवर है। ठीक है।
तो जो आर्टिकल 31 है वो किससे रिलेटेड था? तो आर्टिकल 31 जो रिलेटेड था वो कंपल्सरी एक्विजिशन ऑफ प्रॉपर्टी, ठीक है, उससे रिलेटेड है। और इसको बाद में इसे रिपील्ड कर दिया गया था। कब किया गया था? Forty fourth constitutional amendment act 1978 में। तो राइट टू प्रॉपर्टी जो था अब हमारा जो है वो एक लीगल राइट है, वो किसमें कवर्ड है? आर्टिकल 300 ए में कवर्ड है, ठीक है। ये याद रखिएगा आप लोग कि अब जो राइट टू प्रॉपर्टी है वो आर्टिकल 31 को रिपील्ड करके उसको आर्टिकल 300 ए में कर दिया गया है। और कौन से कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा? तो forty fourth constitutional amendment act 1978 के थ्रू, और ये पार्ट 12 के अंतर्गत आता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 17, under which of the following article of the Indian Constitution it has been provided that all minorities shall have the right to establish and administered educational institution of their choice? भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के तहत यह प्रावधान किया गया है कि सभी अल्पसंख्यकों को अपनी पसंद के शैक्षणिक संस्थानों की स्थापना और प्रशासन करने का अधिकार होगा? आपके ऑप्शन हैं A article 28, B article 29, C article 30, D article 31। तो सत्रहवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी आर्टिकल 30, ठीक है। आर्टिकल 30 में ही ये कवर किया गया है कि all minorities shall have the right to establish and administered educational institution of their choice, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 18, which article of the Constitution protects the right of minorities to establish and administer educational institution of their choice? संविधान का कौन सा अनुच्छेद अल्पसंख्यकों को अपनी पसंद के शैक्षणिक संस्थानों की स्थापना और प्रशासन करने के अधिकार की रक्षा करता है? आपके ऑप्शन हैं आर्टिकल 19, बी आर्टिकल 26, सी आर्टिकल 29 या डी आर्टिकल 30। अठारहवें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी आर्टिकल 30। अब आर्टिकल 19 किससे रिलेटेड है? राइट टू फ्रीडम से। Article 26 freedom to manage religious affair से। Article 29 protection of interest of minorities community. और आर्टिकल 30 किससे रिलेटेड है? Right of minorities to establish and administered educational institution. तो इस तरीके से अठारहवें का क्वेश्चन क्या हो जाएगा आंसर? Option D. चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 19, given below are two statement, one is labeled as assertion A. Article 30 of the Constitution of India does not define the term minorities. Reason, the Constitution recognizes only linguistic and religious minorities. Select the correct answer from the code given below.
नीचे दो कथन दिए गए हैं, एक को दावा के रूप में लेबल किया गया है कि भारत के संविधान का अनुच्छेद 30 अल्पसंख्यक शब्द को परिभाषित नहीं करता है, कारण संविधान केवल भाषाई और धार्मिक अल्पसंख्यकों को मान्यता देता है। तो नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर का आपको चुनाव करना है। तो बताइए इसका आंसर क्या होगा? तो जो स्टेटमेंट पहला है assertion, article 30 of the constitution of Indian does not define the term minority, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। और स्टेटमेंट दूसरा जो रीजन दे रखा है, the constitution recognise only linguistic and religious minority, ये स्टेटमेंट तो दोनों सही है, लेकिन जो रीजन आर दे रखा है वो असर्शन ए का कारण नहीं है, ठीक है। तो both the statement A and R are true but R is not the correct explanation of A, ठीक है, ये इसका आंसर हो जाएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 20, consider the following statement. पहला article 301 is a related to right to property, दूसरा right to property is a legal right but not a fundamental right, तीसरा article 300 A was inserted in Indian constitution by forty fourth amendment during the period of Congress government. Which of aforementioned statement is are correct? निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। अनुच्छेद 301 संपत्ति के अधिकार से संबंधित है। दूसरा, संपत्ति का अधिकार एक कानूनी अधिकार है लेकिन मौलिक अधिकार नहीं है। तीसरा, कांग्रेस सरकार के काल में 44वें संशोधन द्वारा भारतीय संविधान में अनुच्छेद 300 ए डाला गया था। उपरोक्त कथनों में से कौन सा सही है? तो आपको इसमें से सही कथन बताना है। तो 20वें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा बताइए। तो इसका जो है, जो सिर्फ दूसरा स्टेटमेंट है ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है कि right to property is a legal right but not a fundamental right. बाकी जो पहला स्टेटमेंट है और तीसरा स्टेटमेंट है ये बिल्कुल गलत स्टेटमेंट है, ठीक है। अब जो आर्टिकल 301 है वो किससे रिलेटेड है? Freedom of trade, commerce and intercourse. तो पहला स्टेटमेंट गलत हो गया, ठीक है। और राइट टू प्रॉपर्टी जो था वो पहले क्या था? अंडर फंडामेंटल राइट था, ठीक है, पहले जो था अंडर फंडामेंटल राइट था, ठीक है। फिर उसको forty fourth constitutional amendment act 1978 में उसको रिपील किया गया और इसे आर्टिकल 300 ए बनाया गया और इंसर्ट किया गया, ठीक है। तो 1978 में इसको, इसको इंसर्ट किया गया forty fourth constitutional, government, forty fourth constitutional amendment act के थ्रू। और उस टाइम पे किसकी सरकार थी? उस टाइम पे जनता पार्टी की गवर्नमेंट थी, ना कि कांग्रेस की गवर्नमेंट थी, ठीक है। तो इस तरीके से पहला और तीसरा स्टेटमेंट तो गलत है, लेकिन दूसरा स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
Question number 21, which of the following right can be enforced under article 32 of the Indian constitution? भारतीय संविधान के अनुच्छेद 32 के तहत निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार लागू किया जा सकता है? आपके ऑप्शन है A constitutional rights, B fundamental right, C statutory right, D all of the above. तो 21वें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी फंडामेंटल राइट, ठीक है। और आर्टिकल 32 किससे रिलेटेड है? कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज से, ठीक है। आर्टिकल 32 किससे रिलेटेड है? कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज से, और ये पार्ट थर्ड में कवर किया जाता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 22, the guardian of fundamental right is, मौलिक अधिकारों का संरक्षक है A judiciary, B executive, C parliament, D none of the above. तो 22वें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए जुडिशरी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 23, which one of the following statement is not correct? निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? A K M Munshi was one of the member of the drafting committee of the constitution. K M Munshi संविधान की मसौदा समिति के सदस्यों में से एक थे। B the constitution of India was adopted by the constituent assembly. Bharat का संविधान संविधान सभा द्वारा अपनाया गया था। C the Panchayati Raj was recommended by Balwant Rai Mehta committee report 1957। Balwant Rai Mehta समिति रिपोर्ट उन्नीस सौ सत्तावन द्वारा पंचायती राज की सिफारिश की गई थी। या D the president of India is the guardian of fundamental right under the constitution. Bharat के राष्ट्रपति संविधान के तहत मौलिक अधिकारों के संरक्षक हैं। तो इसमें से कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है वो आपको बताना है। तो जो डी है ये स्टेटमेंट गलत है कि the president of India is the guardian of fundamental right under the constitution, ये गलत स्टेटमेंट है। तो गार्जियन ऑफ फंडामेंटल राइट कौन होता है? वो सुप्रीम कोर्ट होता है, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 24, under the Indian constitution who is the guardian of the fundamental right? भारतीय संविधान के अंतर्गत मौलिक अधिकारों का संरक्षक कौन है? A parliament, B president, C supreme court, D cabinet. तो 24वें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी सुप्रीम कोर्ट। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 25, under the Indian constitution who amongst the following is considered to be the guardian of the fundamental right? भारतीय संविधान के तहत निम्नलिखित में से किसे मौलिक अधिकारों का संरक्षक माना जाता है? A parliament, B president, C judiciary, D prime minister. तो 25वें क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी जुडिशरी। इस तरीके से हमने आप आज सेट ऑफ 25 क्वेश्चंस कंप्लीट कर लिए हैं। अगर आप सभी को ये सीरीज अच्छी लग रही है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को KarmVeer IAS। Thank you, thank you for watching.